नमस्कार, आजी पूर्णि थरे मोन नरक उथा कहुच चंती प्रधान मंँître नोरेंदरा मोदी रेडिव रे प्रधान मंंतरिगा मन की बात का अरजिक्र मरा प्रसाराण यहुचे तश Ł़ उन्यों ने इस सो बीस्के दसक महें है अमदाबाद में आई बाड को लेकर राहत कारियों का प्रबंधन किया कैसे उन्होंने बाड़ोली सत्यागरे को दिशा दी देश के लिए उनकी इमानदारी और प्रतिवद्धता ऐसी थी कि किसान मजदुर से लेकर उद्योगपती तक सब उन पर भरोसा करते थे गांदी जी ने सरदार पटेल से कहा कि राज्यों की समस्या इतनी विकट है कि केवल आपी इनका हल निकाल सकते हैं और सरदार पटेल ने एक एक कर समाथान निकाला और देश को एकता के सुत्र में पिरोने के असंभव कारे को पूरा कर दिखाया उन्होंने सभी रियासतों का भारत में विलाय कराया चाहे जुनागर हो या हैदराबाद त्रावनकोर हो या फिर राजस्तान की रियासते बे सरदार पटेली थे जीन की सुझबूच और रनदितिक कौशल से आज हम एक हिंदुस्तान देख पा रहे हैं एक्ता के बंधन में बंधे इस राश्ट को हमारी भारत मा को देख करके हम स्वाभावी गुरूप से सरदार वल्लभाई पटेल का पुन्डश मरन करते हैं इस 31 अक्तुबर को सरदार पटेल की जैनती तो और भी विशेश होगी इस दिन सरदार पटेल को सच्ची सरधांजली देते हुए हम स्टैच्ची अफ यूनिटी राश्ट को समर्पित करेंगे गुजरात में नर्दा नदी के तटपर स्थापित इस प्रतिमा की उंचाई अमेरिका के स्टैच्ची अफ लिबर्टी से दो गुनी है ये विश्व की सबसे उंची गगन चुम्बी प्रतिमा है हर भारतिय इस बात पर अब गर्व कर पाएगा कि दुनिया की सबसे उंची प्रतिमा भारत की धर्ति पर है वो सरदार पटेल जो जमीन से जुड़े थे अब आस्मान की भी शोफ़ बढ़ाएंगे मुझे आशा है कि देश का हर नागरिक मा भारति की इस महान उप्लद्दी को लेकर के बिश्व के सामने गर्व के साथ सीना तान करके सरूंचा करके इसका गवरोगान करेगा और स्वाभावी का है हर हिंदुस्तानी को Statue of Unity देखने का मन करेगा और मुझे विश्वास है हिंदुस्तान से हर कोने से लोग अब इसको भी अपना एक भावती प्रियर डेस्टिनेशन के रूप में पसंद करेंगे मेरे प्यारे भावियों भेनों कल ही हम देश्वास्यों ने Infantry Day मनाया है मैं उन सभी को नमन करता हूँ जो भारतिय सेना का हिस्सा है मैं अपने सहिनिकों के परिवार को भी उनके साहस के लिए सेलिट करता हूँ लेकिन क्या आप जानते हैं कि हम सब हिंदुस्तान के नागरिक ए Infantry Day क्यों मनाते हैं यह वही दिन है जब भारतिय सेना के जवान कश्मीर की धर्ती पर उत्रे थे और गुस्पेजियों से घाटी की रक्षा की थी इस एहत्यासी घटना का भी सरदार वल्लभाई पटेल से सीधा सबन्ध है मैं भारत के महान सैन्य अधिकारी रहे शेम मानेक्षा का एक पुराना इंटर्यू पड़ रहा था उस इंटर्यू में फिल मार्सल मानेक्षा उस समय को याद कर रहे थे जब करनल थे इसी दौरान अक्तूबर 1947 में कश्मीर में सैन्य अभियान शुरू हुआ था फिल मार्सल मानेक्षा ने बताया कि किस प्रकार से एक बैठक के दौरान कश्मीर में सेना भेजने में हो रहे विलम को लेकर सरदार वल्लभाई पटेल नाराज हो गए थे और कहा कि कश्मीर में सैन्य अभियान में जरा भी देरी नहीं होनी चाहिए और जल्द से जल्द इसका समाधान निकाला जाए इसी के बाद सेना के जवानों ने कश्मीर के लिए उडान भरी और हमने देखा कि किस तरह से सेना को सफलता मिली 31 अक्तूबर को हमारी भूत्परवप्रधान मत्री स्रीमति इंद्रा गांदी जी की पुण्यत्री थी है इंद्रा जी को भी आदर पुर्वक सद्धांज ली मेरे प्यारे देश्वासियों खेल किसको पसंद नहीं है खेल जगत में स्पिरिट, स्ट्रेंथ, स्कील, स्टेमिना ये सारी बाते बहुत ही महत्पूर है ये किसी खिलाडी की सफलता की कसोटी होते हैं और यही चारों गून किसी राज के निर्मान के भी महत्पूर होते हैं किसी देश के युवाओं के भीतर अगर ये हैं तो वो देश न सिर्फ अर्द्वेवस्ता, विज्ञान और टेक्नोलोजी जैसक शेत्रों में तरकी घरेगा, बलकि स्पोर्स में भी अपना परचम फैराएगा हाली में मेरी दो यादगार मुलाकाते हुई पहले जाकारता में हुई एशियन पैरा गेम्स 2018 कि हमारे पैरा एथलेट से मिलने का मोका मिला इन खेलों में भारत ने कुल 72 प्रदक जीत कर नया रिकॉर्ड बनाया और भारत का गवरो बढ़ाया इन सभी प्रतिभावान पैरा एथलेट से मुझे नीजी तोर पर मिलने का सौभागी मिला और मैंने उन्हें बढ़ाई दी उनकी द्रड इच्छा शक्ती और हर विप्रित परिस्तिसे से लड़कर आगे बढ़ने का उनका जज़वा हम सभी देश्वासियों को प्रेडित करने वाला है इसी तरह से अर्जन्टीना में हुए समर यूथ ऑलिम्पिक्स 2018 के विज़ेताओं से मिलने का मुखा मिला आपको यह जानकर के प्रसनता होगी कि यूथ ऑलिम्पिक 2018 में हमारी युवाओं ने अब तक का सबसे बहतरीन प्रदर्शिन किया इस आयोजन में हमने तेरा प्रदक के अलावा मिक्स इवेंट में तीन और प्रदक हासिल किये आपको याद होगा कि इस बार एशियन गेम्स में भी भारत का प्रदर्शन बहतरीन रहा था देखिए पिछले कुछ मिनिटों में मैं कितनी बार अब तक का सबसे अच्छा अब तक का सबसे शांदार ऐशे शब्दों का प्रयूग किया यह है आज के भारत के खेलों के कहानी जो दिनों दिन नई उचाईयां चू रही है भारत सिर्फ खेलों में ही नहीं बलकि उन छेत्रों में भी नई रिकॉर्ड बना रहा है जिनके बारे में कभी सोचा तक नहीं गया था उधार के लिए मैं आपको पैरा एथलिट नारा एंट ठाकुर के बारे में बताना चाहता हूं जिन्होंने दोहजार अठारा के एशियन पैरा गेम्स में देश के लिए एथलेटिक्स में गोल मेडल जीता है बहुत जन्मत से ही दिव्यांग है जब आठ वर्स के हुए तो हुन्होंने अपने पीता को खो दिया फिर अगले आठ वर्स उन्होंने एक अनाथाले में बिताए अनाथाले छोड़ने के बाद जिंदिकी की गाड़ी चलाने के लिए डिटीसी की बसों को साप करने और दिल्ली में सडक की किनारे धाबों में वेटर के तोर पर कार्य किया आज वही नारायन इंटरनेशनल इवेंट्स में भारत के लिए गोल्ड मेडल जीत रहे हैं इतना ही नहीं भारत की खेलों में उतकुरुष्ठता के बढ़ते दाइरे को देखिए भारत ने जूडों में कभी भी चाहे वो सीनियर लेवल हो या जूनियर लेवल कोई आलिम्पिक मेडल नहीं जीता है पर तबावी देवी ने यूथ आलिम्पिक्स में जूडों में सिल्वर मेडल जीत कर इतिहास रच दिया सोला वर्ष की खिलाडी तबावी देवी मनिपूर के एक गाउं के रहने वाली है उनके पिता एक मजदूर है जबकि मां मचली बेचने का काम करती है कई बार उनके परिवार के सामने ऐसा भी समय आया जब उनके पास खाने के लिए भी पैसे नहीं होते थे ऐसी परिस्थितियों में भी तबावी देवी का होसला डीका नहीं सकी और उन्होंने देश के लिए मेडल जीत कर इतिहास रचा है ऐसी तो अनगिनत कथाएं हैं हर एक जीवन प्रेणा का स्रोत है हर युवा खिलाडी उसका जजबा न्यू इंडिया की पहचान है मेरे पैरे देशवासियों आप सबको याद होगा कि हमने 2017 में फीफा अंडर 17 वर्ल कप का सफल आयोजन किया था पूरे विश्व ने बेहत सफल टूर्णामेट के तौर पर उससे सहराहा भी था फीफा अंडर 17 वर्ल कप में दर्सकों के संख्या के मामले में भी एक नया किर्तिमान रच दिया था देश के अलग-अलग स्टेडियम में 12 लाग से अधिक लोगों ने फुटबॉल मैचों का आनन लिया और युवा खिलाडियों का होसला बढ़ाया इस वर्ष भारत को भुमनेश्वर में पूरूष होकी वर्ल कप 2018 के आयोजन का सौभाई के मिला है होकी वर्ल कप 28 नवंबर से प्रारम होकर 16 दिसंबर तक चलेगा हर भारतिया चाहे वह कोई भी खेल खेलता हो या किसी भी खेल में उसकी रूची हो होकी के प्रती एक लगाव उसके मन में अवश्य होता है भारत का होकी में एक स्वनिम इत्यास रहा है अतीत में भारत को कई प्रतियोगीताओं में स्वन पतक मिले है और एक बार विश्व कम विजेता भी रहा है भारत ने होकी को कई महान खिलाडी भी दिये हैं विश्व में जब भी होकी की चर्चा होगी तो भारत के इन महान खिलाडीों के बिना होकी की कहानी अधूरी रहेगी होकी के जादूगर मेजर ध्यानचन से तो पूरी दुनिया परिचीत है उसके बाद बलविंदर सी सीनियर लेशली क्लोडियस महमस शाहीत उधमसी से लेकर धंदराज पीले तक होकी ने एक बड़ा सफरताय किया है आज भी टीम इंडिया के खिलाडी अपने परिश्रम और लगन की बड़ावलत मिल रही सफलताओं से होकी की नई पीडि को प्रेडित कर रहे हैं खेल प्रेमियों के लिए रोमांचक मेचेश को देखना एक अच्छा उसर है भूमने स्वर जाएं और नसरिफ भारती टीम का उत्सा बढ़ाएं बलकि सभी टीमों को प्रोचाइद करें ओडिशाय का ऐसा राज्य है जिसका अपना गवरोपन इतिहास है समरिद्ध सास्कुरुतिक विरासत है और वहां के लोग भी गर्म जोसी भरे होते हैं खेल प्रेमियों के लिए ये ओडिशा दर्शन का भी एक बहुत बड़ा आउसर है इस दवरान खेलों का आदन उठाने के साथ ही आप कौनाक के सुरिय मंदीर, पुरिमे भगवान जगनाद मंदीर और चिल का लेक समेत कई विश्व प्रसिद्ध दर्शनिया और पवित्र स्थल भी जुरूर देख सकते हैं मैं इस प्रतियोगीता के लिए भारतिय पुरुष होकी टीम को सुबकामनाई देता हूं और उने विश्वाद दिलाता हूं कि सवा सो करोड भारतिय उनके साथ और उनके समर्थन में खड़े हैं मैं भारत आने वाली विश्व की सभी टीम को भी बहुत-बहुत सुबकामनाई देता हूं मेरे प्यारे देश वास्यों सामाजी कारे के लिए जिस प्रकार से लोग आगे आ रहे हैं इसके लिए वॉलिंटियरिंग कर रहे हैं वो पुरे देश वास्यों के लिए प्रेणा दायक है जोश भरने वाला है वैसे सेवा परमोधर्वा ये भारत की विरास्त है सद्यों पुरानी हमारी परंपरा है और समाज में हर कौने में हर छेत्र में इसकी सुखन आज भी हम महसूस करते हैं लेकिन नए उग में नए तरीके से नए पीड़ी नए उमंग से नए उत्साथ से नए सपने ले करके इन कामों को करने के लिए आज आगे आ रही है पिछली दिनों मैं एक कारकम में गया था जहां एक पॉर्टल लॉंच किया गया जिसका नाम है सेल्फ और सोसाइटी मायगो और देश की आईटी और एलेक्ट्रोनिक्स इंडस्ट्री ने अपने एंप्लोईस को सोशल एक्टिविटीज के लिए मोटिवेट करने और उन्हें इसके अफसर उपलब्द कराने के लिए इस पॉर्टल को लॉंच किया है इस कारे के लिए उनमें जो उत्साँ और लगन है उसे देख कर हर भारतिये को गर्व मैसूस होगा IT to society मैं नहीं हम अहम नहीं वयम स्वयासे समस्टी की यात्रा की इसमें महेख है कोई बच्चों को पढ़ा रहा है तो कोई भुजूर्गों को पढ़ा रहा है कोई स्वच्छता में लगा है तो कोई किसानों की मदद कर रहा है और यह सब करने के पीछे कोई लालसा नहीं है बलकि इसमें समरपन और संकल्प का निस्वार्थ भाव है एक युवाने तो दिव्यांगों की विल्चेर बास्केट बॉल टीम की मदद के लिए खुद विल्चेर बैस्कोर्ट बॉल सीखा यह जो जजबा है यह जो समरपन है यह मिशन मोड अक्टिविटी है क्या किसी हिंदुस्तानी को इस बात का गर्व नहीं होगा जरूर होगा मैं नहीं हम की यह भावना हम सब को प्रेरित करेगी मेरे पैरे भायों बहनों इस बार जब मैं मन की बात को लेकर आप लोगों के सुझाव देख रहा था तो मुझे पूरी चोरी से स्री मनिश महापात्र की एक बहुती रोचक टिपनी देखने को मिली उन्होंने माय गाव पर लिखा है कुपया आप मन की बात में इस बारे में बात कीजिए कि कैसे भारत की जनजातिया उनके रिती रिवाज और परंपराय प्रकृती के साथ सहस्तित्व के सर्वस्टेश्ट उदा रहे सस्टेनेबल डवलप्मेंड के लिए कैसे उनके ट्रेडिशन्स को हमें अपने जीवन में अपनाने की आवश्रक्ता है उनसे कुछ सीखने की ज़रूरत है मनिज जी इस विशे को मन की बात के स्रोताओं के बीच रखने के लिए मैं आपकी सरहना करता हूँ यह अग ऐसा विशे है जो हमें अपने गवरव पुर्ण अतीत और संस्कृति की ओर देखने के लिए प्रेरित करता है आज सारा विश्व विशेश रूप से पश्चिम के देश परियावरन सवरक्षन की चर्चा कर रहे हैं और संतुलिज जीवन शैरी बैलेंस लाइब के लिए नए रास्ते ढूंड रहे हैं वैसे आज हमारा भारत वस भी इस समस्या से अच्छूता नहीं है लेकिन इसके हल के लिए हमें बस अपने भीतर जोंकना है अपने समरुती इतिहास परंपराओं को देखना है और खास कर अपने जन जातिय समुदायों की जीवन सैली को समझना है प्रकृती के साथ सामांजस से बना करके रहना हमारे आदिवासी समुदायों की संस्कृत में शामील रहा है हमारे आदिवासी भाई भेहन पेड़, पौधो और फुलों की पूजा देवी देवताओं की तरह करते है मद्य भारत की भिल जन जाती में, विशेशकर मद्य प्रदेश और चतिस गण में लोग पीपल और अरजुन जैसे पेड़ों की स्रद्धा पूजा करते है राजस्तायान जैसे मरु भूमी में विश्टोई समाज ने परियावरन सवरक्षण का रास्ता में दिखाया है उन्हें वो अपना भाई भन तक मानते हैं, नागालेंड में भी बागों को वनों के रक्षक के रुप में देखा जाता है महरास्ट्र के वरली समुदाय के लोग बाग को अतिति मानते हैं, उनके लिए बागों के मवजूद की समुरुद्धि लाने वाली होती है मद्य भारत के कोल समुदाय के बीच एक मान्यता है कि उनका खुद का भागय बागों से जुड़ा है, अगर बागों को निवाला नहीं मिला, तो गाम वालों को भी भूखा रहना पड़ेगा ऐसी उनकी स्रद्धा है, मद्य भारत की गौण जन जाती, बीडिंग सीजन में, कैथन नदी के कुछ हिस्सों में मचली पकड़ना बन कर देते हैं, इन ख्षेत्रों को वो मचलीयों का आस्थरे स्थान मानते हैं, इसी प्रथा के चलते हैं, उन्हें स्वस्त और भरपूर म निलगीरी पठार के कांग शेत्रों में एक छोटा घुमन समुदाय तोड़ा पारंपारिक तोर पर उनकी बस्तियां स्थानिय स्थर पर उपलब्त चीजों से ही बनी होती हैं, मेरे प्यारे भाईयों भेनों, ये सच है कि आदिवासी समुदाय बहुत सांतिपूर्ण और आपस में मेल जोल के साथ रहने में विश्वाद रखता है, पर जब कोई उनके प्राक्रूतिक संसाधनों का नुक्षान कर रहा हो, तो वे अपने अधिकारों के लिए लड़ने से डरते भी नहीं हैं, ये हस्चेरे की बात नहीं है, कि हमारे सबसे पहले स्वातंतर से नान भी है, आदिवासी समुदाय के ऐसे बहुत से उदारा है, जो हमें सिखाते हैं कि प्रकूतिक के साथ सामंज से बना कर कैसे रहा जाता है, और आज हमारे पास जो जंगलों के संपदा बची है, इसके लिए देश हमारे आदिवाशियों को रणी है, आईए हम उनके प्रती आदर भाव व्यक्त करें, मेरे प्यारे देश वाशियों, मन की बात में हम उन व्यक्तियों और संस्ताओं के बारे में बाते करते हैं, जो समाज के लिए कुछ असाधारन कारिय कर रहे हैं, ऐसे कारिया जो देखने में तो मामूली लगते हैं, लेकिन वास्तों में उनका ग परिश्रमी किसान गुरु बचन सही जी के बेटे का विभा था। इस विभा से पहले गुरु बचन जी ने दुर्हन के माता पिता से कहा था कि हम शादी सादगी से करेंगे। बरात हो और चीजे हो खर्चा कोई जादा करने की जरूत नहीं है। हमें इसे एक बहुत सादा उसर ही रखना है। फिर अचानक उन्होंने कहा लेकिन मेरी एक शर्त है और आजकल जब शादी ब्याद के समय सर्त की बात आती है तो आम तोर पर लगता यही है कि सामने वाला को कुछ ऐसी चीजे मांगेगा तो शायद बेटी के परिवार जनों के लिए मुश्किल हो जाए। लेकिन आपको जानकर के हस्षर होगा। यह तो भाई गुरु बचन सी थे सादे सिदे किसान। उन्होंने दुलहन के पिता से जो कहा जो सर्त रखी वो हमारे समाज की सच्च ताकत है। गुरु बचन जी ने उनसे कहा कि आप मुझे बचन दीजिए कि अब आप खेत में पराली नहीं जलाएंगे। आप कल्पना कर सकते हैं। कितनी बड़ी सामाजिक ताकत है इसमें। गुरु बचन सी जी कि ये बात लगती तो बहुत मामुली है। लेकिन ये बत प्रसंग को समाज हीत के प्रसंग में परिवर्तित करते हैं। श्रीमान गुरु बचन सी जी के परिवार ने बैसी एक मिसाल हमारे सामने दी है। मैंने पंजाब के एक और गाउं कालर माजरा के बारे में पड़ा है। जो नाभा के पास है। कालर माजरा इसलिए चर्चित हुआ है क्योंकि वहां के लोग धान की पराली जलाने की बजाय उसे जोद कर उसी मिट्टी में मिला देते हैं उसके लिए जो टेक्नोलोजी उप्योग में लानी होती हैं वो जुरूर लाते हैं बाई गुरू बचन सीची को बढाई कालर माजरा और उन सभी जगों के लोगो रहे हैं जी तरह बुंद बुंद से सागर बनता है उसी तरह छोटी छोटी जागरुग और सक्रियता और सकारात्मक कारिय हमेशा सकारात्मक माहुल बनाने में बहुत बड़ी भुमिक आदा करता है मेरे प्यारे देश्वाचियों हमारे ग्रंथों में कहा गया है है इश्वारे तीनों लोकों में हर तरफ शांतिक आवास हो जल में, पृत्वी में, आकाश में, अंत्रीक्ष में, अग्नी में, भवन में, आउसधी में, बनस्पती में, उपवन में, आउचेतन में, संपून ब्रह्मान में सांति स्थापीत करे जीव मात्र में रदय में मुझ में तुझ में जगत के कनकन में हर जगह सांति स्थापीत करे ओम शांति ही शांति ही शांति ही जब कभी भी विश्व शांति की बात होती है तो इसको लेकर भारत का नाम और योगदान स्वर्ण अक्षरों में अंकित भारत के लिए इस वर्ष 11 नमंबर का विशेश महत्पव है क्योंकि 11 नमंबर को आज से 100 वर्ष पूर्व प्रथम विश्वयुद्ध समाप्त हुआ उस समाप्ति को 100 साल पूरे हो रहे हैं यानि उस दवरान हुए भारी विनास और जनहानी की समाप्ति की भी एक सदी पूरी हो जाएगी भारत के लिए प्रथम विश्वयुद्ध एक महत्पवपुन घट्टा थी सही माहिने में कहा जाए तो हमारा उस युद्ध से सीधा कोई लेना देना नहीं था इसके बावजुद्ध भी हमारे सैनिक बहादूरी से लड़े और बहुत बड़ी भूमिक आने बाई सर्वोच्च बलिदान दिये भारतिय सैनिकों ने दुनिया को दिखाया कि जब युद्ध की बात आती है तो वो किसी से पीछे नहीं है हमारे सैनिकों ने दूर्गम ख्षेत्रों में विशम परिस्थितियों में भी अपना सवर्य दिखाया है इन सब के पीछे एक ही उद्देश रहा सांती की पुनह स्थापना प्रथम विश्व युद्ध में दुनिया ने विनास का तांडव देखा अनुमानों के मताबिक करीब एक करोड सैनिक और लगभग इतने ही नागरिकों ने अपनी जान गवाई इससे पूरे विश्व ने सांती का महत्व क्या होता है इसको समझा पिछले सो वर्षों में सांती की परिभाषा बदल गई है आज सांती और सहवार्द का मतलब सिर्फ युद्धकान न होना नहीं है आतंगवाद से लेकर जलवायू परिवर्तन आर्थिक विकास के लेकर सामाजिक न्याय इन सब के लिए वैस्विक सहयोग और समनवय के साथ काम करने की आवश्चता है गरीब से गरीब व्यक्ति का विकास ही शांती का सच्चा प्रतीक है मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे नौर्थिस की बात ही कुछ और है पुर्वत्तर का प्राक्रोतिक सांदरिया अनुपम है और यहां के लोग अत्यनत प्रतिभाशाली है हमारा नौर्थिस अब तमाम बेस्ट डीट्स के लिए भी जाना जाता है नौर्थ इस्ट एक ऐसा क्षेत्र है जिसने और्गेनिक फार्मिंग में भी बहुत उन्नति की है कुछ दिन पहले सिक्किम में सस्टेनेबल फूर्ड सिस्टिम को प्रोथसान देने के लिए प्रतिष्टित फ्यूचर पॉलिसी गोल्ड एवोर्ड 2018 जीता है यह एवोर्ड सहिंक्त राज से जुड़े FAO एनि Food and Agriculture Organization के दरब से दिया जाता है आपको यह जानकर प्रसंदता होगी इस सेक्टर में बेस्ट पॉलिसी मेकिंग के लिए दिया जाने वाला यह पुरसकार उस खेत्र में उसकर के समान है यही नहीं हमारे सिक्कीम ने 25 देशों की 51 नॉमिनेटेड पॉलिसीज को पचार कर यह एवोर्ड जीता है इसके लिए मैं सिक्कीम के लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों अक्तूबर समाप्ति पर है मौसम में भी बहुत परिवर्तन अनुभव हो रहा है अब ठन के दिन शुरू हो चुके हैं और मौसम बदलने के साथ साथ त्योहारों का भी मौसम आ गया है धंतेरस, दिपावली, भहियादूज, छट एक तरीश के से कहा जाएं तो नवंबर का महिना त्योहारों का ही महिना है आप सभी देशवाशियों को, इन सभी त्योहारों की डेर सारी सुबकामना है मैं आप सबसे आग्र करूँगा, कि इन त्योहारों में अपना भी ध्यान रखे, अपने स्वास्त का भी ध्यान रखे और समाज के हीतों का भी ध्यान रखे मुझे विश्वास है कि ये त्योहार नए संकल्प का उसर है ये त्योहार नए निर्णयों का उसर है ये त्योहार एक मिशन मोड में आगे जाने का दर्ध संकल्प लेने का आपके जीमिन में भी उसर बन जाए आपकी प्रगती देश की प्रगती का एक एहम हिस्सा है आपकी जितनी ज़्यादा प्रकति होगी उतनी ही देश की प्रकति होगी मेरी आप सबको बहुत बहुत शुब कामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद